Hello students, welcome back to the Math Classes. Students, आज के इस वीडियो में हम क्या करेंगे, जो आपका Dynamics का एट्थ चैप्टर स्टार्ट कर रखा था उसी का 8.1 exercise का क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है। मोस्टली स्टूडेंट्स का डाउट था इस क्वेश्चन में, तो इस क्वेश्चन को देखिए क्या है इस क्वेश्चन की statement. A particle is thrown at an elevation alpha from a point O. After time t second, its position appears to have an elevation beta as seen from O. Prove that its initial velocity is this. क्या गिवन है आपके पास? एक पार्टिकल को आपने क्या किया, प्रोजेक्ट किया। कितने एंगल से प्रोजेक्ट किया? अल्फा एंगल से। लेकिन जब टी टाइम के बाद आपका पार्टिकल किसी दूसरी पोजीशन पे पहुंचेगा तो उसका जो एलिवेशन है, मीन्स उसका जो एंगल है हॉरिजॉन्टल के साथ, वो क्या अपीयर हुआ है आपका, बीटा। तो आपको ये प्रूव करना है कि जो उसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो क्या है आपके पास, ये। तो देखो इसका डायग्राम देखो, मान लिया आपके पास ये आपका हॉरिजॉन्टल एक्सिस, ये आपके पास क्या है, वर्टिकल एक्सिस। आपने क्या किया, एक पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया। किस वेलोसिटी से प्रोजेक्ट किया, you velocity से। और आपके पास एंगल क्या दे रखा है इसका, angle of projection means angle of elevation alpha दे रखा है। ये आपके पास मान लिया आपने अल्फा। जब पार्टिकल आपका ऐसे ट्रेवल करेगा, इस ट्रे, इस ट्रेस, इसको पाथ को ट्रेस करेगा, तो टी टाइम के बाद कहाँ पहुंचेगा, मान लो आपने टी टाइम के बाद आपका पार्टिकल पॉइंट पी पे पहुंचेगा, ठीक है। ये आपके पास क्या है, पार्टिकल की पोजीशन आफ्टर टाइम टी। तो इस पोजीशन पे जो इस पार्टिकल का एंगल है वो कितना है आपका, बीटा। तो आपने मान लिया ये एंगल कितना है आपका, बीटा एंगल है, ठीक है। आपने मान लिया ये जो आपके पास पोजीशन वेक्टर है, इस पोजीशन वेक्टर को आपने मान लिया आर, और यहाँ से क्या किया आपने, ये एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया, ये आपका ओ पॉइंट, इसको आपने मान लिया पॉइंट एम, ठीक है। तो ये थे आपके पास सिचुएशन कि अगर आप अल्फा एंगल से और you velocity से पार्टिकल को प्रोजेक्ट करोगे तो आफ्टर टाइम टी जो आपका पार्टिकल होगा उसकी जो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल है वो कितना है आपका, बीटा, वो आपने मान लिया, ठीक है। अब हम क्या प्रूव करेंगे, जो आपके पास इसकी इनिशियल वेलोसिटी है वो इनिशियल वेलोसिटी कितनी आएगी आपकी, ये आएगी, ये प्रूव करेंगे, ठीक है। देखो कैसे करोगे। जब मान लिया आपने let P be the position after time t, ठीक है, and OP is equal to, OP क्या मान लिया आपने, आर मान लिया। अब देखो अगर आप इस पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करना चाहोगे तो किसके कोऑर्डिनेट कितने आ जाएंगे आपके पास। अगर कोई position vector r beta angle बनाता है हॉरिजॉन्टल के साथ तो उसका हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो कंपोनेंट क्या आएगा, आर कोस बीटा, और परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कंपोनेंट क्या आएगा आपका, आर साइन बीटा। तो इस पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट क्या आ जाएंगे आपके पास, r cos beta r sine beta. ये आपके पास क्या आ गए, पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट आ गए। अब देखो जो बिल्कुल स्टार्टिंग में आर्टिकल किया था कि आपका पार्टिकल अल्फा वेलोसिटी, you velocity से और अल्फा एंगल ऑफ प्रोजेक्शन से अगर प्रोजेक्ट करेगा तो वहां पे आपके पास क्या केस आया था, ये आपने क्या किया, पार्टिकल को प्रोजेक्ट किया, इनिशियल वेलोसिटी कितनी, you, angle कितना आपके पास, अल्फा। तो पी पॉइंट के अगर आपने कोऑर्डिनेट निकाले थे वहां पे तो वो कोऑर्डिनेट क्या आए थे आपके, x is equal to u cos alpha into t. ठीक है, अल्फा की टर्म में आपके पास इस पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट क्या आए थे आपके, एक्स तो आया था u cos अल्फा टी और वाई कितना आया था आपके पास u sine alpha t minus one by two g t square. अब देखो अल्फा की टर्म में अगर पी के कोऑर्डिनेट देखें तो आपके पास ये आए, लेकिन अगर बीटा की टर्म में आपने पी के कोऑर्डिनेट देखे तो वो कोऑर्डिनेट क्या आए आपके पास, ये आए। तो इसका मतलब क्या होगा, दोनों कोऑर्डिनेट क्या होंगे आपस में, सेम होंगे, क्योंकि सेम पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट हैं। एक अल्फा की टर्म में है, दूसरा किसकी टर्म में है, बीटा की टर्म में, तो दोनों क्या आएंगे आपके पास, सेम आएंगे। सेम आएंगे तो देखो क्या आएगा, जो इसका एक्स कोऑर्डिनेट है और जो इसका एक्स कोऑर्डिनेट है दोनों आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। और इसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, you cos alpha T, और इसका एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, आर कोस बीटा। तो यहां से क्या इंप्लाई होगा आपका, r cos beta this is equal to u cos alpha into t. ये तो आपके क्या होंगे, दोनों एक्स कोऑर्डिनेट इक्वल। अब क्या होंगे, वाई कोऑर्डिनेट इक्वल। इसका वाई कोऑर्डिनेट कितना है, आर साइन बीटा, तो आपके पास क्या आएगा, r sine beta this is equal to, और इसका वाई कोऑर्डिनेट क्या है आपका अल्फा की टर्म में, u sine alpha t minus one by two g t square. इसको इक्वेशन नंबर वन मान लिया, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लिया। अब देखो आपको तो क्या निकालना है, यू निकालना है। यू निकालने के लिए क्या करो, आर को एलिमिनेट कर दो। आर एलिमिनेट कब होगा, जब दोनों को डिवाइड कर दोगे। तो आपने क्या किया, let divide equation one by two. आपने क्या किया, divide equation one by two. अगर वन को टू से डिवाइड करोगे तो देखो क्या आएगा आपके पास, r cos beta upon r sine beta this is equal to u cos alpha into t upon u sine alpha t minus one by two g t square. ये आपने क्या किया, दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर दिया। अब देखो आर से आपका आर कैंसिल हो जाएगा, टी आपका थ्रू आउट कॉमन आके क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास देखो क्या इंप्लाई होगा यहाँ से, this implies cos beta upon sine beta this is equal to t तो आपका कैंसिल हो जाएगा, ये आपके पास आएगा u cos alpha upon u sine alpha t तो आपका कैंसिल हो जाएगा, minus one by two g t, एक टी यहां से कैंसिल हो गया। ठीक है, अब देखो क्या कर सकते हो, नीचे से इस टू को कॉमन ले दो, तो आपके पास ये क्या बन जाएगा, this is equal to two u cos alpha upon two u sine alpha minus g t. ठीक है, अब देखो ये फैक्टर और ये फैक्टर दोनों इक्वल हैं, दोनों को क्या करो, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो देखो आपके पास क्या आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करने से आपके पास आएगा कोस बीटा इंटू ये क्या हो जाएगा आपके पास two u sine alpha minus g t and this is equal to two u cos alpha into क्या आएगा आपके पास साइन ऑफ बीटा। दोनों को क्या कर दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। अब बस इसको सोल्व करके आपको यू की वैल्यू निकालनी है, तो देखो कैसे निकालोगे।
U की वैल्यू निकालने के लिए क्या करो, जिसमें u है आपकी उस टर्म को एक साइड कर लो, जो बाकी u नहीं है उसको दूसरी तरफ कर लो। तो देखो एक तो u कहाँ से आएगा आपके पास, जब इसकी मल्टीप्लाई करोगे तब, एक आपके पास u वाली टर्म ये है तो इसको इधर शिफ्ट कर लो, जो कोस बीटा जी टी है उसकी टर्म को दूसरी तरफ शिफ्ट कर लो। तो आपके पास क्या आएगा, this implies cos beta into क्या आएगा, two u sine of alpha minus cos beta g t, this is equal to two u cos alpha into sine of beta. अब u वाले टर्म को इधर लेके आओ, इसको इधर लेके आओ, तो कितना आएगा आपके पास, two u cos beta sine of alpha, और ये क्या आएगा आपके पास, minus two u cos alpha sine of beta, this is equal to cos beta into G T. ठीक है, अब देखो टू यू क्या है, दोनों में से कॉमन है, तो इसको क्या करो, कॉमन निकाल दो, तो क्या बनेगा, two u into sine alpha cos beta minus sine beta cos alpha and this is equal to कितना है आपके पास, cos beta into G T. अब देखो आपको तो u की वैल्यू चाहिए, तो u की टर्म को इधर करो, बाकी को इस तरफ शिफ्ट कर दो। लेकिन देखो ये किसका फॉर्मूला बनेगा आपके पास, sine A cos B minus sine B cos A, तो क्या बनेगा आपके पास, साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला बनेगा। तो आपके पास ये क्या आ गया, two u sine of alpha minus beta and this is equal to cos beta into G T. अब u निकालने के लिए क्या करो, u को उधर रखो, बाकी को इधर शिफ्ट कर दो, कितना आ जाएगा आपके पास, u is equal to, ये आपके पास आएगा cos beta G T upon sine of alpha minus beta, और ये टू भी क्या आ जाएगा आपका, साथ आ जाएगा। तो इसका मतलब हमने इनिशियल वेलोसिटी u निकाल दी। ठीक है, और देखो यही आपको निकालनी थी कि आपको ये प्रूव करना था कि जो आपके पास इनिशियल वेलोसिटी है वो क्या है, G T cos beta upon two sine alpha minus beta, और यही हमने निकाल दी। तो ये था आपका एक्सरसाइज का question number eighteenth. I hope आपको क्लियर हो गया होगा, फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ लेना, ठीक है।